पाकिस्तान का असली अवकाद दिखा दिया इंदिया वालों ने आखिरकार पता चली गया कि बाप बाप होता है और बेता बेता होता है आखिरकार हम ऐसा क्यों कर रहे हैं क्योंकि मातरे 186 रन पर ओल आउट करके बता दिया कि वो दिन 266 का स्कोर भी बहुत जादा था बारिस होने के बज़े से पहला मैच में तो पाकिस्तान बच गया लेकिन उमीद के साथ मैं कर सकता हूँ गैरंटी के साथ 100% गैरंटी के साथ कि पाकिस्तान का कोई आउकार नहीं है इंदिया के समने मातर 116 रन पे all out हो गया अगर दूसरे दीन रिजर्फ दे में भारत भलेबाजी नहीं भी कहते फिर भी 147 रन ही बहुत जादा था पाकिस्तान के लिए कहां गया वो अफ्रीदी जिसक है कि पाकिस्तान का नमर-वन बॉलर है कहां गया वो नाशीम साफ जर्फ बताईए और कहां गया हो क्योंकि कोली ने मातर 84 गेंदो पर सदक लगा कर और लास्ट ओबर में बैक तू बैक बोंदरी लगा कर या सामित कर दिया कि हम किसी से कम नहीं है। और एक बाद और बताते चले कि जितना पाकिस्थान का अबादी है उससे ज्यादा बिरात कोली का इस्ता पर फ्लोबस है। और सबसे बड़ा बात है कि चार बैतर आये थे इंडिया के तरफ से और पहले जो दोनों अपने थे और उसके बाद जो दोनों तीन नमर और चार नमर के बैतर आये थे उस सतक बनाएं और राहुल का वो जो सतक और विराज कोईली का उस सतक सिर्फ देखने लाइक नहीं बलकि समझने लाइक भी यह था कि पाकिस्तान अभी बच्चा है और बच्चा ही रहेगा बाप के समने बेता भले ही उचल कुद ले कितना भी लेकिन बाप बाप होता है और बेता बेता होता है इस मैच के दोरों नहीं पता चला है और आज इंदिया बसे स्री लंका का मैच है और दिन मंगल बार है और मंगल ब को ही नहीं बलकि सीरी लंका और बंगला देश जो भी आए गया उसके समने उसको हराकर एस्या कब जीतेंगे सो पसंद गारेंटी के साथ करा हूं